नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के फ़िश फ़ार्मिंग के चैनल में। जो लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज जिस विषय के ऊपर हम लोग वीडियो बना रहे हैं वो है आपका, आपके पोखर के पानी को कैसे आप हरा रंग में कन्वर्ट कर सकें। किसी का पानी का कलर आ, आपका ज़्यादा हरा हो जाता है, किसी का पानी का कलर कभी आ, लाल कलर टाइप का हो जाता है, तो किसी का कभी ब्राउनिश टाइप का हो जाता है। तो ये सब का ऊपर भी हम लोग आज बात करेंगे, लेकिन मेन टॉपिक है कि कैसे हम लोग अपना पॉन्ड का पानी को हरा कर सकें। तो जो लोग हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी से बहुत ज़्यादा निवेदन है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जो लोग पहले से सब्सक्राइब किए हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा धन्यवाद कि आप लोग हमारे साथ जुड़े रहें, और ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और जो बंटी है उसको दबा दीजिए, ठीक है। तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब भी कोई नई नया वीडियो अपलोड होगा। तो जिस विषय के ऊपर हम आज बात करने वाले थे कि पानी का कलर कैसे हरा करें। तो पानी का कलर हरा करने के लिए हम लोग दो टाइप का चीज़ यूज़ कर सकते हैं, वो है बाय यूजिंग फर्टिलाइज़र या फिर बाय यूजिंग plankton बूस्टर, ठीक है। अभी बहुत सारा कंपनी मार्केट में है जो plankton बूस्टर प्रोडक्ट मतलब वो लोग मैन्युफैक्चर करते हैं और फार्मर्स का बीच में सेल करते हैं कि पानी का कलर कैसे हरा हो सके। तो उसी के साथ साथ फर्टिलाइज़र से भी जो एंशिएंट पीरियड से या फिर बोल सकते हैं आप बिफोर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ये सब plankton बूस्टर का तैयार होने से पहले लोग जैसे पानी का कलर हरा करते थे, उसका ऊपर बात करेंगे। तो हम लोग फर्टिलाइज़र फर्टिलाइज़र और खली यूज़ करके और गोबर ये सब यूज़ करके हम लोग अपना जो पॉन्ड का पानी है उसको हरा कर सकते हैं। तो पॉन्ड का पानी हरा करने के लिए हम लोग को चाहिए होगा इरगॉन इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, ठीक है। तो इन इनऑर्गेनिक में आपका फर्टिलाइज़र में आ जाता है एसएसपी और मतलब सिंगल सुपर फॉस्फेट और यूरिया, और ऑर्गेनिक में आता है आपका गोबर। और इसी के साथ आपका हम लोग यूज़ करना पड़ेगा चूना, जो हम लोग का पॉन्ड सुखाने के बाद हम लोग देते हैं, और उसी के साथ जो बादाम का खली और सरसों का खली होता है उसको यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमारा पानी का plankton और जो ऑर्गेनिक फूड का डिपॉजिट है उसको हम लोग इंक्रीज कर सकें। तो अभी बात करेंगे कि इसका डोजेस क्या है। तो पर डेसिमल का हिसाब से आप लोग चार ग्राम चार gram urea and single super phosphate. Single super phosphate थोड़ा ज़्यादा भी हो या फिर यूरिया एक दो ग्राम ज़्यादा होने से भी कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन पर डेसिमल का हिसाब से आप चार से पाँच ग्राम तक मेंटेन कर मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप कैसे आप अपने पूरे पॉन्ड का प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है, <clears throat> ताकि आपका पानी का कलर हरा हो सके। तो आप क्या करेंगे इधर कि आप लोगों को पहले पॉन्ड को अच्छे से सुखा देना पड़ेगा आपका महुआ का खली यूज़ करके, जो आपका जो सब मछली, जैसे आपका सोल मछली या फिर जो सब मछली आपका नया मछली के लिए हार्मफुल हो सकता है, वो सब मार देने के बाद या फिर पौंड को सुखा लेने के बाद। तो आपको क्या करना, यूज़ करना पड़ेगा, पहले आपको यूज़ करना पड़ेगा लाइम, ठीक है। लाइम मतलब आपका चूना। चूना को आपका कैसे कैसे इस्तेमाल कीजिएगा, फोर पॉइंट फाइव पाउंड, मतलब चार पॉइंट पाँच पाउंड का हिसाब से आपको पर एकड़ फुट पानी में देना पड़ेगा। मतलब पकड़ लीजिए एक फुट पानी है वो एक एकड़ होता है, ठीक है। मतलब अगर आपका एक फुट का हिसाब से एक एकड़ पानी पकड़ रहा है तो आपको चार पॉइंट फाइव पाउंड चूना देना पड़ेगा। उस हिसाब से आप चूना दीजिए, ठीक है, कि आपका पॉन्ड कितना हो रहा है उसका हिसाब से आप फिर पानी में चूना दीजिए। कि अगर आपका तो एक फुट का पॉन्ड नहीं होगा, किसी का चार फुट, किसी का छः फुट, किसी का सात फुट का पॉन्ड होता है, तो उस हिसाब से आप मेजरमेंट करके चूना का प्रयोग कीजिएगा। आपको बोल दिए फोर पॉइंट फाइव पाउंड आप चूना दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा गोबर, <clears throat> ठीक है। तो गोबर इस्तेमाल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सूखा जो गोबर होता है उस गोबर को आपको अच्छा से थोड़ा बहुत पानी भर जाने के बाद आ, या फिर जो सूखा सूखा अवस्था में अभी आप गोबर को छिड़काव कर सकते हैं, या फिर अगर पौंड में पानी है तो एक साइड में गोबर दे के रख सकते हैं और उस साइड में थोड़ा बाँध टाइप का रख सकते हैं, जिधर में छोटा छोटा होल टाइप का होगा, जिससे कि ना धीरे धीरे गोबर का आपका जो आ, जो आपका मैनेरिंग होगा वो आपका पौंड में हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप क्या करते हैं कि एक बार में गोबर को छोड़ देते हैं या फिर पूरा पौंड में मिला देंगे तो आपका क्या होगा, गैस होने का चांस है, कारण गोबर में मीथेन गैस होती है, ठीक है, मीथेन प्रोड्यूस होगा, फिर आपका जो ऑक्सीजन का लेवल है वो एकदम डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपको एक साइड में दे के देना पड़ेगा। फिर हम बात करेंगे कि उसका पंद्रह दिन का गैप में, उसका पंद्रह, अगर आपका पानी में पंद्रह दिन का गैप में नहीं तो दस दिन का गैप में अगर आपका सूखा होता है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा urea and single super phosphate, ठीक है। तो आप यूरिया प्रयोग कीजिए आपका चार से पाँच ग्राम तक पर डेसिमल का हिसाब से, ठीक है, और चार से पाँच ग्राम तक सिंगल सुपर फॉस्फेट। तो ये जो डोजेज है आपका इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का, मतलब urea and single super phosphate, इसका कोई कुछ ज़्यादा कुछ कम देते हैं तो उसका ऊपर डिपेंड नहीं करता है कि हम हम जैसे यूज़ करते हैं हम आपको वैसे बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये हम लोग को पंद्रह दिन का गैप में देना पड़ेगा। तो पंद्रह दिन का गैप में दीजिएगा तो इसको कैसे प्रयोग कीजिए, जैसे गोबर को हम बोलिए एक टाइप का बाँध टाइप का दीजिए, नहीं तो अगर सूखा रहता है, सूखा रहने का टाइम में आप छिड़काव कर सकते हैं उसका। तो अगर आप urea and single super phosphate का यूज़ करते हैं तो उसको आप जो पॉन्ड का जो मिट्टी होता है उसको अच्छा से आप लेके एक तो बर्तन में आप अच्छा से उसको बाइंड कर लीजिए urea and single super phosphate को, उसका गोला गोला टाइप का बना के आप पॉन्ड में फेंकिए, ठीक है। गोला गोला टाइप का पॉन्ड में फेंकिए, सब कोना में एक से दो गोला करके आप फेंक दीजिए, ठीक है। तो उससे क्या होगा, धीरे धीरे काम होगा। लेकिन अगर आप डायरेक्टली दे देंगे तो उसका काम उतना अच्छा नहीं होगा, ठीक है। और अगर आपका सूखा पॉन्ड रहता है तो आप उसमें क्या कर सकते हैं, आप उसमें थोड़ा थोड़ा करके सब कोना साइड में आप अच्छा से मिट्टी के साथ मिला के दे सकते हैं, ठीक है। तो इससे भी होगा। तो इसके लगभग पकड़ लीजिए पंद्रह से आपका दस दिन के अंदर आप देख पाएँगे कि आपका पॉन्ड का plankton का डेवलपमेंट शुरू हो चुका है। इससे आपका पॉन्ड का जो plankton डेवलपमेंट है वो शुरू हो चुका है। और इसी के साथ आप क्या कर सकते हैं कि अगर आप एक तो बड़ा जारकिन है, मतलब बड़ा जो ड्रम होता है, उस ड्रम में आप अच्छे से दस से बीस लीटर पानी अच्छा से जमा के उसमें आप गोबर दीजिए, सूखा गोबर जो होता है, उसके साथ आप जो बादाम का खली होता है, बादाम का खली दीजिए। उसके साथ आप कुछ मतलब पकड़ लीजिए, अगर आपका बीस लीटर पानी है, बीस लीटर का ड्रम है, तो आप उसमें दीजिए लगभग गोबर दीजिए आप पाँच के जी, बादाम का खली दीजिए आप चार के जी, ठीक है, सरसों का खली खली दीजिए आप हाफ के जी, ठीक है, और आप थोड़ा परिमाण में मतलब दस ग्राम की तरह आप रॉ सॉल्ट दीजिए, या फिर रॉ सॉल्ट देने से अच्छा मिलेगा, आप रॉ सॉल्ट यूज़ कीजिए। और आप आधा के जी तक मोलासियस दे सकते हैं, ठीक है। फिर आप उसको एक जगह में रख दीजिए पॉन्ड का पास में, ठीक है। आप उसको पंद्रह दिन तक क्या कीजिएगा, डेली दो टाइम आके हिला दीजिएगा, मतलब अच्छा से डंडा से कुछ से आप अच्छा से उसको हिला दीजिएगा, मतलब पूरा घाट दीजिए। घाट देने के बाद आप क्या कीजिएगा, जब पंद्रह दिन हो चुका है तो आप तब आप उसको प्रॉपरली जो जूस होता है उसमें आप दूसरा एक तो बाल्टी या फिर कोई हांडी में लेकर आप उसमें पॉन्ड का जो पानी होता है उसको अच्छा से मिला के आप पूरा सारा पॉन्ड में अच्छा से छिड़काव कर सकते हैं, ठीक है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और इससे आपका जो ऑर्गेनिक फीड होता है आपका पॉन्ड का, उसका भी डेवलपमेंट होगा और आपका जो एक्स्ट्रा फीड होता है जो आपको यूज़ करना पड़ता है उसका थोड़ा परिमाण कम हो जाएगा। अगर जिसका पॉन्ड में पकड़ लीजिए plankton कम है तो उसका क्या हो जाता है कि मछली का देखिएगा थोड़ा ग्रोथ में प्रॉब्लम आएगा, फिर आपका जो दूसरा सब पैरामीटर्स है उसमें भी थोड़ा गड़बड़ आएगा। लेकिन plankton पकड़ लीजिए आपका ऑल ओवर एक फाइटोप्लैंक्टन एवं जू plankton पकड़ लीजिए आपका ऑल ओवर एक एक्स्ट्रा फूड है मछली के लिए, जो मछली का अच्छा प्रोटीन सोर्स है, ऑर्गेनिक फीड है, जो पहले भी मछली खाती थी अभी भी मछली खाती है, उस हिसाब से खाएगी। और उसके अलावा अगर कोई पकड़ लीजिए ये यूरिया ये सब ना यूज़ करके आप लोग प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं, हम कुछ फ़ोटो आपका इधर दे रहे हैं, ये सब प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। ये सब प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है।
ये है वो प्रोडक्ट जो आप लोग यूज़ कर सकते हैं, प्लैंकटॉल और आपका एक तो है plankton ब्लूमर, ठीक है। ये दो तो प्रोडक्ट आपको हम लोग के पास मिल जाएगा और इसका डोजेज हम बोल देते हैं आपका प्रति एकड़ का हिसाब से प्लैंकटॉल जो है वो पाँच लीटर और आपका जो plankton ब्लूमर है वो प्रति एकड़ का हिसाब से आपका पाँच के जी, ठीक है। इस हिसाब से आपको यूज़ करना पड़ेगा। और जो लोगों को हम लोग का ये प्रोडक्ट चाहिए वो लोग हम लोग से कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है। धन्यवाद।